असलाम अलेकूम चलिए आज आपको रानी से मिलाती हूं दो जोहर का टाइम हो गया है यह में रेस्ट करने की जगह है और आज जुमा है आप सब लोगों को जुमा मुबारक को अभी दोफल से थोड़ी सी इबादत हो गई है एडिटिंग का टाइम था पर ग्रिल जैसे हैं जैसे ही वो बंद हुआ कि मैं आज एडिटिंग रात में कर लेंगे या फिर कल कर लेंगे आज पहले विडियो बना लेंगे लिए चलिए आपके कुछ कमेंट मैंने लिखे रखे हैं जो बार-बार आ रहे हैं और जो पहला मेना इंट्रोड़क्शन वाला विडियो था उस जो छूट गए थे कोशन उसी से शुरू करते हैं मैंने उसमें अमी अब्बा के बारे में कुछ नहीं बताया था मेरे अमी अबबा विजापूर में रहते हैं अमी का नाम चानबालो है अबबा का नाम अब्दुर्रजाक है और मैं सबसे बड़ी बेटी हूँ मेरे बाद मेरा एक चोटा भाई और बहन हम तीन लोग है मैं एक बहुत गरीब फैमिली से हूँ मैं बहुत छोटा सा घर है ममी सिलाई करते हैं और पपा अट रिक्षा चलाते हैं पपा बिजनस बदलते रहते हैं बिजनस ने क्या हो लेगे चटे-बटे काम है ना उनके कभी आप चलाते हैं कभी यह करते हैं कभी उमो करते हैं दो उनका ऐसा बदलता हुआ चलता है चलिए दूसर Southern क्या में विजापूर vast हूँ मैं मैं वीजापूर. मैं मा dûब शैपूर विजनार है क्या हूँ आप से यह校 विजनार मैं मेंे बढ़ में मैं कुछ शाल हगी हूँ मेरे मम्मी का माइक का बेल गाम है मतलब मेरा नानी यार बेल गाम है वहाँ पर मेरे खाला मामू अगेरा रहते हैं चाचा भी रहते हैं मैं ओवर्एक्टिंग करती हूँ कैसे करूँगी जयसे हूँ ऐसी दिखोंगी न अगर और फुछ ज्यादा पर एड़ हुआ बेनी करना चाहिँ एक वीडियो कर सकती हूँ पांच वीडियो कर सकती हूँ उससे जयादा करने के लिए मैं खुधी इरिटेड़ हो जाओंगी औ वीडियो बनाना अब ऐसा करना ठेर जन चुट कल बनेंगे ऐसा होता मेरे इस चैनल पर लगभग 700 या 800 वीडियो थे पहले बाले चैनल पर लगभग उस पर भी 1200 के आसपास वीडियो थे तो मैं और एक्टिंग नहीं करती हूं मैं जैसी हूं वैसी ही दिखाती हूं आपको ही अपने एज के हिसाब से भी हैय करो किक भाई है चोटों के साथ शपकत से रहो किसी की बात बोली लगती है चोटों को बूरी लगती है तो बोलन यह गलत बात है बिल्कुल दूसरी बार नहीं होना चाहिए मुझे बूरी लगई ये बात चलो कंट के सॉ पर्वाथ कोई बात बोली लगती है मुझे अच्छी नहीं लेगी आपकी ये बात मैं हर्ट हुई वहां से सरख जाने का और आते गुंटे बात मेरे बात चीक है आते गुंटे भी नहीं दसी मिनिट में आमना सामना हो गया तो हाँ चलो खाना प्राएंगे पाली पीएंगे ताके हम को कर लगालव हम जब तक वाले को नहीं बताएंगे तो अगर हम ऐसे ही खामुश रहेंगे तो उसमें और जोड के सामने वाला कुछ और पोलेगा हम बड़े हैं नहीं होगा हम यदम से पलट के जर्चार में जवाब देंगे तब हम गलत साबित होंगे, खामुश रहेंगे तो सहना पड़ेगा, तो बड़े हैं तो तहजी तमीज से थोड़ा सा बोल देने का, और एज के हिसाब से बिहेव करके, एकदम सीरियस रहे के, नहीं मैं इतने साल की हो गई, मुझे ऐसे रहना चाहिए, मुझे ऐसे रहना चा काम करना होता है, तो लिटरली बच्चे और पात्री साब आकर मुझे देखते हैं, काम हुआ नहीं रानी, काम हुआ नहीं, थोड़ा लंबा विडियो है जी, घर बहुत शान्त हो गया है रानी, एक बार का किसा सनाती हूं आपको मैं, तब मैं अभी व्लोगिंग नहीं करत मैं जाकर सो गई, तो तिन गंटे निन लग गई मुझे, मेरे ससूर जैसे ही नहीं थोड़ा सा आवाज आया बच्चों के साथ बात करने का, उड़िये मा, दिवानी, घर कैसा बड़ा बड़ा लगना देख, दिवानी मैं रहे तक तो सोते नको जो, अब मेरे तबियत खरा बना के रखिए, सब को खुश्यां बाटते रही है, मैं ऐसी हूँ, मेरे चैनल पर मुझे एक कमेंट बार बार आता है, हर बार अलग लगई करती है, अलग बहन करती है, मेरा कहां कम हो जाता है, मेरा खाना मेरे हस्बेंट को पसंद नहीं आता, अब इस बात का अंसर में आ पामी पापा की यहां सही से कुकिंग करके आये हैं, कि नहीं आप वो अपने आपको जाज लीजिए, और कुकिंग करना कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत सिंपल है, सिंपल तरीके से छोटी-छोटी रेसिपेश शुरू करिए, और हस्बेंट को पसंद नहीं आता है, मतल और हम नमक दालते वक्त बहुत ध्यान रखियें, और मुझे पिछले दिनों में कुछ कमेंट आया कि नमक कभी ज्यादा हो जाता है, कभी कम हो जाता है, हर किसी से होता है, यह कोई बड़ी बात नहीं है, पकाते पकाते ही हम को चीजें समझ में आती है, शेफ लोगों के ल रेसिपी नहीं होती हैं जैसे मैं पाजी साब के लिए बना रही हूं तो वो चड़ता नमक खाते हैं तो मुझे चड़ता नमक दालना पड़ेगा और अगर मैं दूसरों के लिए बना रही हूं कोई बीपी पेशेंट है तो उनके लिए मुझे नमक कम दालना पड़ेगा यह हम किचन कुईन का सबसे बड़ा मसला है तो आप जिसके लिए बना रहे हैं वो नमक उन्हों कैसा नमक खाते हैं कभी एक अदबर सब्जी में नमक जो सब्जी की तारीफ करते हैं वो सब्जी को ऐसा चसा के ले के खा के दीखिया और पहले अपने मूह में का पानी ऐसा करके तो वैसे टेस्ट करिए और जिसमें वो बोलते हैं यह इसमें मजा नहीं आया तो उसको भी अच्छा खिलाना चाते हैं तो वो हर रोज कुटिंग करें तभी अच्छी और हजबंड को खाना नहीं पसंदा था आप में तो मैंने इतने सारी कमियां भी ना दी आप इन सारों मेंसे आप कुछ नहीं करते हैं आप बहुत प्यार से बहुत ध्यान से अच्छे से पकाते हैं तो फिर आपके हस्बेंट को बाहर के खाने की आदत होंगी वो बाहर बियाली बाहर चाट वगएरा खाके आते होंगे तो आप उनके टेस्ट तक कभी नहीं पहुंच सकते क्योंकि बाहर अजीनो मोटो चाइनीज सार्ड वगएरा बहुते हैं वो दालते हैं वो सीधा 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 सीखत खराब होती है उससे मैंने तो सुना है किड़नी वगराली वर सब खराब होता है तो हम किचन कुई जान बूचते हुए जहर खाने में नहीं दाल सकते तो फिर आपके हस्बेंट को अगर बाहर का खाना पसंद है तो आप यह सोचना छोड़ दीजिए कि मैं खाना अच्छा नहीं बनाती उनके टेस्ट तक नहीं पहुंच सकती कभी भी नहीं पहुंच सकते हैं और यह इतना वीडियो क्लिप पतला पतला खाना पसंद होता है उनके हिसाब का पकाना चाहिए तो कुकिंग इन्हांस हो जाएगी बिल्कुल भी मेरे चैनल पर मैं सबजियों की चिकन की कम से कम टाइम में सिंपल रेसिपीज बताती हूं आप अगर ट्राइक कर रहे हैं तो आप पहला ट्राइक करिए कम कॉंटिटी में ट्राइक करिए खुद खाईए बच्चों को खिलाइए जब बच्चे पसंद करें दूसरी बाइपका के हस्बेंट को साससुर को दीजिए अगर घर में कोई अब्जेक्शन नहीं है तो ट्राइक कर सकते हैं मेरे निराश नहीं होंगे मेरे रेसिपीज से वीडियो में करती हूँ एडिटिंग में करती हूँ थमनेल में बनाती हूँ वीडियो का नाम में डिसाइड करती हूँ और बच्चे और बादिसाद जस्ट उनका नॉर्मल बिहेव ही में वीडियो में कैच करती हूँ जस्ट वो लोग हस रहे हैं बातिंग कर रहे हैं वही बाकि ऐसा special कोई scripting वगेरा नहीं होती है natural organic videos मिलते हैं आपको और एक question आया था मुझे ये मेरी सोच है हाँ मुझे आपके साथ share करना है क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे से जुड़ रहे हैं कामियाब होना तो अल्ला के मर्जी पर depend है मैं कितनी कामियाब होंगी कितनी नहीं होंगी पर जितने भी मुझे लोग देख रहे हैं वो कुछ ना कुछ तो मेरा फाइदा उठा ही रहे हैं रेसिपी से कुछ लोग बहुत सारे comment ऐसे लिया आते हैं कि आप इतना करके नमाजे भी पढ़ती है तो वो लोग नमाजे भी पढ़ रहे हैं और एक comment आया था आप पकाते सो देखने को इतना अच्छा लगता और आप नमाज हो पढ़ते सो देखने को अच्छा नहीं लगता खाली आपका cooking की दिमाग में फिरते रहती ऐसा नहीं जी सिंपल सी cooking होती है आपको पसंद है cooking करना इसलिए वहीं दिमाग में घूंते रहती है तो आप क्या करें जस्ट एक note बना लें इसमें इनोंने यह यह डाला है और रेसिपी तो आप देखी रहते हैं रख दें और मैं कैसे time manage कर रही हूं और मैं हेना थोड़ा vlogging में लेट आई जी बच्चे छोटे रहे तक आती थी ना तो और भी आपको मेरे से कुछ सीखने को मिलता था बच्चे छोटे रहने के बावजुद भी मैंने शुकर शुकर अलहमदलिला नमाजे नहीं चोड़ी है अब भी थोड़ा सरदद के वज़े से बड़ बड़ हो रही बड़ बड़ छे मीने में एकादी नमाज चूप जाती है पहले तो नहीं होती शुकर शुकर अलहमदलिला मैं कौन से बात परती जी एक कमेंट आया था तज़पी पढ़ते हैं तो अंगलियों पर पढ़ना चाहिए बिलकुल अंगलियों पर पढ़ना चाहिए अब की चच्रुइन देखिए मैं थोड़ा टाइम लगा कर भी पढ़ती हूं तज़पी थी यह5 और और मैं मेरे आपको नगलीों से बोलें घया ती कियुक्त आदत हो गई है ना गुमाने की और दूसरी बात मैं इद पर मेरे शोहर के कदम बोसी करती हूं ये हमारे पुराने परंपरा है हमारे नानी दादा हूंगे अप्य अप्बा से हम सुनते देखते कंगते आये हैं पुराने पुराने छोंária इसमें इसलाम करब्रैंड यो जब मुझे लगा इतने सारे कमेंट आघया एं благодар inject यह जांचना जब जांची तो एक मुझतिश आप बोल रहे थे पढ़ सकते हैं मगर हर दरजे से नीची नहीं उतरना है। किसी की इज़त करते हैं आज ही में आपगी इज़त करती हूँ आपकी करना चाहती हूं पैर उठाके दे दो ऐसी के खड़ा इंसान पैर उठाके देगा शर्तों पर कहीं इज़त होती है क्या तो मुझे वो सही नहीं लगा और एक मुस्ति साथ बोले के पढ़ सकते हैं इसने कोई खर्ज नहीं है गलत नहीं है पर आप नीचे जुकेंगे देखने वारों को गलत मैसेज जाएगा तो ना करें कामों से बचें यह मुझे सही लगा कोई अगर काम हम कर रहे हैं किसी को गलत मैसेज जा रहा है तो वो काम नहीं करना चाहिए तो देखेंगे दोनों पर फर्क है ना कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं शर्तों पर कर सकते है नहीं करना चाहिए मेरी निया मतलब जो भी इनसान जो कर रहा है उसकी निया अला जानता है अला फैसला करने वाला है गलत है बोलकर आप कैसे फैसला कर सकते हैं अगर अला पूछेगा मेरे मेरी बंदी के लिए गलत है बोलकर तुने कैसा फैसला सुनाया कोई भी चीज को आप गलत मत बोलिए क्योंकि उसके पीछे के कंसेप्ट क्या होते हैं उसके पीछे की नियत क्या होती है हम लोगों को नहीं पता होता है एक इंसान कुछ कर रहा है हम को चीज गलत लग रही है पर जब उसे पूछें तो उसकी नियत और उसकी सोच हम इसमेघना किसी पर आपसार मद सुनांगे, कि यह गलत है, बिल्कुल नहीं करना चाहिए, उसमेट रहे हैं, फैसला सुनानेवाला अगाभा बड़ा है, आप उस पर यह जुबला कर सकते हैं, यह कुछ सहीं नहीं लगा, क्या आपको यह सहीं लगा? यह ठीक नहीं लगा, मतल वोने मेरे लिए भूक के पता है वोही बंदे माता है और नहीत बच्चों के बारे में ऐसा वैसा देखिए जुबान को हिफाज़त करने की हमको तालीम मिलती है और हम दारेक्ट लिपकर सुबूत के साथ छोड़ रहे हैं शोचल मीडिया पर दूसरे पढ़ेंगे तो क्या सोचेंगे बहुत सारे लोग आते हैं ना कमेंट भी पढ़ते हैं बहले ही कमें पानी आपको बहुत आरह रही है अगर मेरी कोई चीज आपको इतनी रग रही है पर आसे अधाना नहीं ही पा ल पाने थो पीना पड़ेगा ना मुझे तो कुछ करना नहीं पड़ेगा और आप मुझे ओऔरने में आसे भी हों लुज़ ऑरे आप我在 none I knew तो जैसे अभी मेरी कुछ अदाएं आपको पसंद नहीं आई कुछ चीज़ें आपको पसंद नहीं आए छोड़ दीजे ना जी इग्मोर कर दीजिए ना जो पसंद आया है उसी को अपने लाइफ में आड़ कर लीजिए हर एक दस इंसान से भी हम थोड़ी थोड़ी थोड़ चलिए यही कहना था जुबान को समाल कर रखिये हो सके उतनी अला की अबादत करिये दुआ में मुझे भी याद रखिये पूरे वीडियो में कुछ भी गलत लगा होंगा तो माचा रख चाहती हूं मिलते हूं अगले वीडियो में अला हाफीज